आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है।
आज के इस वीडियो में हम उत्तराखंड एलटी 2018 के साइंस सब्जेक्ट के विज्ञान विषय के प्रश्न पत्र को हल कर रहे हैं। आइए देखते हैं उत्तराखंड एलटी 2018 के विज्ञान विषय के प्रश्नों के उत्तर।
वीडियो बहुत लंबा न हो जाए इसलिए अनावश्यक रूप से लंबे समीकरणों को नहीं बोला गया है। यह LT science का डी सीरीज का पेपर है जिसमें कि नीचे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। और नेक्स्ट पेज में प्रथम प्रश्न है, ज्ञात से अज्ञात की ओर है एक, ऑप्शन बी सही है शिक्षण सूत्र। दूसरा प्रश्न है, शिक्षण व्यूह रचना है, ऑप्शन ए सही है उद्देश्यों को प्राप्त करने की योजना। प्रश्न तीन है, आयताकार शारीरिक रचना वाले व्यक्ति में पाए जाने वाले व्यक्तित्व गुण होते हैं, तो ऑप्शन सी सही है जोशीले एवं क्रोधी। प्रश्न चार है, दल शिक्षण में दल है, तो इसका ऑप्शन ए सही है अध्यापकों का, जो शिक्षण योजना को तैयार कर उसका क्रियान्वयन करता है। प्रश्न पाँच है, चिंता का वह स्तर जो छात्र को सीखने के लिए तैयार करता है वह है, क्या है वह? ऑप्शन सी सामान्य चिंता। प्रश्न छह है, यह सामाजिक वातावरण में आयोजित किया जाने वाला एकनिष्ठ उद्देश्यपूर्ण क्रियाकलाप है, यह कथन शिक्षण की किस विधि की ओर संकेत करता है? तो ऑप्शन डी सही है प्रोजेक्ट विधि की ओर। प्रश्न सात है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में प्रावधान है, तो ऑप्शन डी सही है उपर्युक्त सभी। मतलब इसमें शामिल क्या क्या हैं? शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, बालक को शारीरिक एवं मानसिक दंड का निषेध और बाल अधिकारों के संरक्षण की व्यवस्था। प्रश्न आठ है, छात्रों को परियोजना कार्य देते समय एक शिक्षक को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि इसका, ऑप्शन डी सही है उपर्युक्त सभी। क्या क्या ध्यान में रखना चाहिए? प्रयोजन शैक्षिक हो, संबंध वास्तविक जीवन की परिस्थितियों से हो और सीखना क्रिया द्वारा हो। प्रश्न नौ है, सामूहिक शिक्षण करते समय विद्यार्थियों की व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान हेतु निम्नलिखित में से आप कौन सी विधि का प्रयोग करेंगे? तो ऑप्शन सी सही है, अनुवर्ग विधि का प्रयोग करेंगे। प्रश्न दस है, संप्रेषण प्रक्रिया में शिक्षक का व्यवहार शाब्दिक से अशाब्दिक तक हो सकता है, तो ऑप्शन ए सही है, यह सही कथन है या यह सही है। प्रश्न ग्यारह है, कक्षा कक्ष संप्रेषण हेतु सूक्ष्म शिक्षण क्यों आवश्यक है? तो ऑप्शन बी सही है, विभिन्न कौशलों के विकास हेतु सूक्ष्म शिक्षण आवश्यक है। प्रश्न बारह है, अध्यापक होने के नाते यदि आप किसी विद्यार्थी की बुरी आदत को सुधारना चाहते हैं तो क्रियात्मक योजना बनाते समय आप अधिगम के किस सिद्धांत को ध्यान में रखेंगे? तो ऑप्शन सी सही है, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत को ध्यान में रखेंगे। प्रश्न तेरह है, व्यक्तित्व किसी व्यक्ति के व्यवहार का कौन सा पक्ष है? तो ऑप्शन बी सही है, गैर संज्ञानात्मक पक्ष।
प्रश्न चौदह है, विद्यार्थियों को कठिन शब्दों का अर्थ समझाने की व्यवहारिक विधि है। तो ऑप्शन ए सही है, उन शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके पढ़ाना। प्रश्न पंद्रह है, एक बालक काले कुत्ते, काले बिल्ली एवं काले कोट को देखकर डरने लग गया है, इस प्रकार के अनुबंधन में निहित है। तो ऑप्शन बी सही है, उद्दीपक का सामान्यीकरण। प्रश्न सोलह है, आनुवांशिक गुणों का वास्तविक संवाहक क्या है? तो ऑप्शन सी सही है, जीन्स आनुवांशिक गुणों का वास्तविक संवाहक होता है। प्रश्न सत्रह है, निम्नलिखित में से एक शैक्षिक मापन की विधि नहीं है। तो ऑप्शन बी सही है, मानक संदर्भित परीक्षण एक शैक्षिक मापन की विधि नहीं है। प्रश्न अट्ठारह है, वंशानुक्रम को समझने के लिए आपको आवश्यक रूप से समझना होगा। क्या क्या समझना होगा? उपयुक्त सभी, मतलब समानता का नियम भी समझना होगा, भिन्नता का नियम भी समझना होगा और प्रतिगमन का नियम भी समझना होगा। प्रश्न उन्नीस है, क्रियात्मक अनुसंधान में कौन सा पद सम्मिलित नहीं होता है? इसमें नहीं होता है की बात आ रही है, तो तब ऑप्शन बी सही है, परिणामों का सामान्यीकरण। प्रश्न बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य निर्देशन एवं परामर्श का अंग नहीं है? तो ऑप्शन सी सही है, संवेगों का विकास करना निर्देशन एवं परामर्श का अंग नहीं है। प्रश्न इक्कीस है, श्यामपट्ट पर लिखते समय अक्षरों का आकार तय करने के लिए आप किस बात का विशेष ध्यान रखेंगे? तो ऑप्शन ए सही है, श्यामपट्ट तथा विद्यार्थियों के मध्य दूरी का विशेष ध्यान रखेंगे। प्रश्न बाईस है, संज्ञानात्मक व्यवहारगत कौशल के अंतर्गत विद्यार्थी को सैद्धांतिक कथनों के उपयोग को वास्तविक परिस्थितियों में समझने के समक्ष बनाना कहलाता है। वो क्या कहलाता है? ऑप्शन बी सही है, अनुप्रयोग कहलाता है। प्रश्न तेईस है, निम्नलिखित में से किसी विद्यार्थी के आंतरिक मनोभावों के माप की सर्वोत्तम प्रवृत्ति कौन सी है? तो ऑप्शन डी सही है, प्रत्यारोपण विधि किसी विद्यार्थी के आंतरिक मनोभावों के माप की सर्वोत्तम प्रवृत्ति है। प्रश्न चौबीस है, शिक्षण अभियोग्यता से तात्पर्य है। तो ये तात्पर्य है ऑप्शन सी सही है, शिक्षक के व्यवसाय की सभी वांछित योग्यताएं रखना। प्रश्न पच्चीस है, आप अपने विद्यार्थियों में मुख्य तौर पर स्व अनुशासन किस प्रकार विकसित करेंगे? तो ऑप्शन ए सही है, उनको उत्तरदायित्व दे करके हम अपने विद्यार्थियों में मुख्य तौर पर स्व अनुशासन विकसित करेंगे। प्रश्न छब्बीस है, एक शिक्षक अपनी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की योजना बनाते समय ध्यान में रखता है। तो वो दोनों ही चीज़ें ए और बी को ध्यान में रखता है, मतलब ऑप्शन सी सही है, निर्मित उद्देश्यों को भी ध्यान में रखता है और मानव एवं भौतिक संसाधनों को भी ध्यान में रखता है। प्रश्न सत्ताईस है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्दीपन परिवर्तन कौशल का तत्व नहीं है? तो विन्यास प्रेरण उद्दीपन परिवर्तन कौशल का तत्व नहीं है। प्रश्न अट्ठाईस है, बुद्धि परीक्षणों का प्रयोग किया जाता है। तो उपरोक्त सभी में किया जाता है, विद्यालय में छात्रों का समूह विभाजन करने में भी, और निर्देशन के प्रयोजन हेतु भी और चयन करने के प्रयोजन हेतु भी। प्रश्न उनतीस है, अधिगम मापन करने के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो आवश्यक क्या नहीं है? ऑप्शन ए आवश्यक नहीं है, शिक्षण की युक्तियों का पता लगाना। प्रश्न तीस है, अधिगम के बारे में पूरी जानकारी इंगित करने वाले वक्र को कहा जाता है, उसे कहा जाता है, डी ऑप्शन सही है, एस आकार वक्र कहा जाता है। प्रश्न इकतीस है, फीता क्रमिक किस वर्ग में आता है? तो ऑप्शन डी सही है, सेस्टोडा में। प्रश्न बत्तीस है, ए टू एक्स थ्री की विलेयता वाई मोल है, इसका विलेयता गुणनफल होगा, तो ऑप्शन डी सही है, एक सौ आठ वाई की पावर फाइव। प्रश्न तैंतीस है, प्रोटीन बना होता है, तो ऑप्शन बी सही है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन का। प्रश्न चौंतीस है, गर्मियों के महीनों में झील का ऊपरी स्तर कहलाता है, तो एपिलिमनियन। प्रश्न पैंतीस है, अवरक्त स्पेक्ट्रोस्कोपी में प्रिज्म साधारणतया बना होता है, तो ऑप्शन सी सही है, के बी आर का। प्रश्न छत्तीस है, एकेसिया मेलेनोजाइलोन का पादप प्रदर्शित करता है, तो ऑप्शन सी सही है, फेलोड। और प्रश्न सैंतीस है, स्टीरॉयड हार्मोन का पूर्ववर्ती समझा जाता है, तो इसका ऑप्शन बी सही है, कोलेस्ट्रॉल को। प्रश्न अड़तीस है, जब ग्लिसरीन को पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फेट के साथ गर्म करते हैं तो उत्पाद बनता है, तो ऑप्शन बी सही है, एक्रोलिन। प्रश्न उनचालीस है, क्रेब्स चक्र संपन्न होता है, तो ऑप्शन डी सही है, माइटोकॉन्ड्रिया में। प्रश्न चालीस है, प्रसव के दौरान गर्भाशय के संकुचन के लिए उत्तरदायी हार्मोन है, तो ऑप्शन ए सही है, ऑक्सीटोसिन। प्रश्न इकचालीस है, C six plus A A C L three की उपस्थिति में C six H five C O N H two बनाता है, तो उपयुक्त अभिक्रिया में ए है, तो ए क्या है इसमें? ऑप्शन बी सही है, C L C O N H two है। प्रश्न बयालीस है, बहुभ्रूणता सर्वप्रथम देखी गई, तो ऑप्शन ए सही है, सिट्रस में। प्रश्न तैंतालीस है, मेंडल द्वारा अपने प्रयोग में कितने विरोधी जोड़ों के लक्षणों का प्रयोग किया गया था? ऑप्शन सी सही है, सात जोड़ों का प्रयोग किया गया था। प्रश्न चौवालीस है, यदि R plus upon R minus equal to zero point two two five तब समन्वय संख्या होगी, तो ऑप्शन बी सही है, चार। प्रश्न पैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन एक स्वपोषी जीवाणु है? तो ऑप्शन ए सही है, नाइट्रोबैक्टर। प्रश्न छियालीस है, स्तनधारी मानव हृदय में पेसमेकर है, तो ऑप्शन डी सही है इसमें एस ए नोड।
प्रश्न सैंतालीस है, निम्न में से कैप्रोलैक्टम एकलक है, ऑप्शन बी सही है, नाइलॉन सिक्स का। प्रश्न अड़चालीस है, अल्कोहल किण्वन के लिए कौन सा सूक्ष्म जीव प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन डी सही है, सैकरोमाइसीज। प्रश्न उनपचास है, निम्नलिखित में से सबसे अधिक स्थायी कार्बोनियम आयन है, इसमें ऑप्शन डी सही है। प्रश्न पचास है, सबसे छोटा पुष्प है, तो इसमें ऑप्शन ए सही है, बुल्फिया का। प्रश्न इक्यावन है, प्रथम ध्रुवीय पिंड का निर्माण अंड जनन के कौन से चरण में होता है? तो इसमें ऑप्शन सी सही है, प्रथम अर्धसूत्री विभाजन में। प्रश्न बावन है, एक आदर्श गैस के रुद्धोष्म प्रसार के लिए सही संबंध है, तो इसमें ऑप्शन ए आदर्श गैस के रुद्धोष्म प्रसार के लिए सही संबंध है। प्रश्न तिरपन है, खाद्य श्रृंखला में सबसे ज्यादा जनसंख्या होती है, किसकी होती है सबसे ज्यादा जनसंख्या? तो इसमें ऑप्शन बी सही है, अवघटकों की। प्रश्न चौवन है, कौन सा जीवाश्म सरीसृप और पक्षी वर्ग के बीच की कड़ी माना जाता है? तो इसमें ऑप्शन सी सही है, आर्कियोप्टेरिक्स। प्रश्न पचपन है, साइक्लोहेक्सेन की सबसे अधिक स्थायी बनावट है, तो इसमें ऑप्शन डी सही है, चेयर रूप। प्रश्न छप्पन है, पौधों में जड़ द्वारा अवशोषित जल का पत्तियों तक संवहन किस ऊतक द्वारा होता है? तो इसमें ऑप्शन डी सही है, जाइलम। प्रश्न सत्तावन है, परोपकारिता व्यवहार एक अभिलक्षण स्वरूप पाया जाता है, तो ऑप्शन ए सही है, इसमें सामाजिक पशुओं में। प्रश्न अट्ठावन है, अपोलो अंतरिक्ष कार्यक्रम में प्राथमिक ऊर्जा स्रोत के रूप में निम्न सेल का प्रयोग किया गया था, तो इसमें ऑप्शन डी सही है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन ईंधन सेल का प्रयोग किया गया था। प्रश्न उनसठ है, वाहनों से निकलने वाला विषैला धातु प्रदूषक है, तो इसमें कौन सा है? पीवी। और प्रश्न साठ है, तिलचट्टे का मुख्य उत्सर्जी अंग है, तो ऑप्शन सी सही है, मालपीजियन नलिकाएं। प्रश्न इकसठ है, एक कार्बनिक यौगिक में C equal to forty percent, oxygen fifty three point three four percent और हाइड्रोजन six point six six percent है, उस कार्बनिक यौगिक का मूलानुपाती सूत्र होगा, तो इसका मूलानुपाती सूत्र होगा, इसको कैलकुलेशन करके ही निकलेगा, ऑप्शन बी सही है इसमें सी एच टू ओ। प्रश्न बासठ है, इकोलॉजी शब्द प्रतिपादित किया गया, तो ऑप्शन ए सही है, हैकल के द्वारा। प्रश्न तिरसठ है, पेट्रोमाइजन का लार्वा क्या कहलाता है, तो इसका ऑप्शन सी सही है, एमोसीट। प्रश्न चौसठ है, मिथाइल एमीन की अभिक्रिया नाइट्रस अम्ल से करने पर बनने वाली गैस है, तो ये गैस कौन सी बनती है? ऑप्शन बी सही है, नाइट्रोजन गैस बनती है।
प्रश्न पैंसठ है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? तो ऑप्शन डी सही सुमेलित है, क्योंकि केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में है। प्रश्न छियासठ है, K four F E C N six का I U P A C नाम है। तो ऑप्शन सी सही है इसमें, पोटेशियम हेक्सा साइनोफेरिएट सेकेंड। प्रश्न सड़सठ है, वह प्रदूषक जिससे ताजमहल को खतरा है। तो इसका ऑप्शन बी सही है, सल्फर डाइऑक्साइड से ताजमहल को खतरा है। प्रश्न अड़सठ है, रेशम कीट के संवर्धन की क्रिया में कितनी बार निर्मोचन होता है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, चार बार निर्मोचन होता है। प्रश्न उनसत्तर है, C five H eleven O H सूत्र कितने प्राथमिक अल्कोहल को प्रदर्शित करता है? तो इसमें ऑप्शन ए सही है, चार प्राथमिक अल्कोहल को प्रदर्शित करता है। प्रश्न सत्तर है, रंध्र के खुलने तथा बंद होने में कौन से आयनिक तत्व का महत्व है? तो इसमें ऑप्शन डी सही है, पोटेशियम का महत्व है। इकहत्तर है, प्रोस्टेट ग्रंथि का क्या कार्य होता है? तो ऑप्शन बी सही है, स्पर्म को गतिशीलता प्रदान करना। प्रश्न बहत्तर है, जब इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड एथेनॉइक अम्ल से क्रिया करता है तब उत्पाद बनता है। ऑप्शन डी सही है, कौन सा उत्पाद बनता है? एल्केन। प्रश्न तिहत्तर है, पुष्पी पादपों में भोजन का स्थानांतरण होता है। तो ऑप्शन बी सही है, पुष्पी पादपों में सुक्रोज के रूप में भोजन का स्थानांतरण होता है। प्रश्न चौहत्तर है, टक डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम निम्न में से किस जीव से प्राप्त किया जाता है? तो इसमें ऑप्शन ए सही है, थर्मस एक्वेटिकस में। प्रश्न पचहत्तर है, परम्यूटेट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका ऑप्शन बी सही है। और प्रश्न छिहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सी शैवाल लार्विसाइडल या लार्वा को मारने वाली है? तो इसमें ऑप्शन डी सही है, ऑसिलेटोरिया। प्रश्न सतहत्तर है, रुधिर है एक, रुधिर एक क्या है? तरल संयोजी ऊतक है, इसलिए ऑप्शन सी सही है। प्रश्न अठहत्तर है, जब 0.5 फैराडे विद्युत को NaCl विलयन में प्रवाहित किया जाता है तो मुक्त क्लोरीन की मात्रा होगी। तो इसमें ऑप्शन ए सही है, 17.75 ग्राम। प्रश्न उनासी है, निम्न में से क्रेंज शारीरिकी पाई जाती है? ऑप्शन सी सही है, सी फोर पादपों में। प्रश्न अस्सी है, जीन्स होते हैं, तो ऑप्शन बी सही है, डीएनए के कार्यात्मक अवयव। प्रश्न इक्यासी है, निम्नलिखित कार्बोकैटायन के स्थायित्व का घटता क्रम है, तो इसका ऑप्शन डी सही है। प्रश्न बयासी है, सतत चरों का रेखा चित्रण प्रदर्शित किया जाता है, तो इसका ऑप्शन सी सही है, आयत चित्र से।
प्रश्न तिरासी है, निम्नलिखित में से कौन सा महाकल्प सरीसृपों का स्वर्णयुग कहलाता है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, मीसोजोइक महाकल्प सरीसृपों का स्वर्णयुग कहलाता है। प्रश्न चौरासी है, किसी द्रव का आणविक द्रव्यमान बढ़ने पर उसकी श्यानता क्या होती है? ऑप्शन बी सही है, बढ़ती है। प्रश्न पिचासी है, रसारोहण का ससंजनवाद किसने प्रतिपादित किया? तो ऑप्शन ए सही है, डिक्सन और जॉली ने। प्रश्न छियासी है, हैमबर्गर शिफ्ट को जाना जाता है? तो ऑप्शन बी सही है, क्लोराइड शिफ्ट के रूप में। प्रश्न सतासी है, four chloro three five di methyl phenol कहलाता है। ऑप्शन सी सही है, डेटॉल। प्रश्न अट्ठासी है, मक्का के प्ररोह शीर्ष की कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या 20 है। इसी पौधे की लघु बीजाणु मातृ कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी? तो ऑप्शन ए सही है, यह भी 20 होगी। प्रश्न नवासी है, महिलाओं में अंडोत्सर्ग किसके नियंत्रण में होता है? तो ऑप्शन सी सही है इसमें। और प्रश्न नब्बे है, नाभिकों का समन्यूट्रॉनिक त्रिक है, तो इसमें ऑप्शन ए सही है। प्रश्न इक्यानवे है, विशेष वेलामन उत्तक इन पौधों की जड़ों में पाया जाता है, तो ये आर्किड के जड़ों में पाया जाता है, तो ऑप्शन सी सही है। प्रश्न बयानबे है, प्लेटलेट्स की कमी कहलाती है, तो इसका ऑप्शन बी सही है। प्रश्न तिरानवे है, लेपोर्ट नियम के अनुसार फॉरबिडन संक्रमण है, तो इसमें ऑप्शन डी सही है। प्रश्न चौरानवे है, कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? तो इसको लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहते हैं। प्रश्न पिचानवे है, एपोपाइलस होते हैं, तो ऑप्शन ए सही है इसमें, रेडियल कैनाल का एपाइंजोसिल में खुलना। प्रश्न छियानवे है, एक मोल मैग्नीशियम नाइट्राइड जल की अधिकता में अभिक्रिया करके देता है, तो इसमें ऑप्शन बी सही है, दो मोल एन एच थ्री। प्रश्न सतानवे है, ऑक्सीसोम्स उपस्थित होते हैं, तो ऑप्शन ए सही है, माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर में ऑक्सीसोम उपस्थित होते हैं। प्रश्न अठानवे है, डाउन सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो ऑप्शन सी सही है, सैंतालीस होती है। प्रश्न निन्यानवे है, स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन क्षय निम्न के कारण होता है, तो ऑप्शन ए सही है, C F two C L two के कारण। प्रश्न सौ है, स्टीरोलस वसा न होकर ठोस अल्कोहल होते हैं, फिर भी इन्हें लिपिड कहा जाता है क्योंकि ये बनाते हैं, ये क्या बनाते हैं? ऑप्शन डी सही है, ईस्टर और वसी अम्ल बनाते हैं।
यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे द्वारा जैसे ही कोई वीडियो अपलोड किया जाएगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा।
Thanks for watching.